राजस्थान की ओर, जहां EWS Reservation को लेकर सीएम अशोक गहलोत ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि ईडब्ल्यूएस आरक्षण में राजस्थान का फॉर्मूला लागू करे केंद्र सरकार।
राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से एक बार फिर आर्थिक पिछड़ा वर्ग आरक्षण को लेकर देश भर में राजस्थान का फॉर्मूला लागू करने की मांग की है और गहलोत ने पहले तो पीएम को इस संबंध में पत्र लिखा और सोमवार को राजपूत समाज के प्रतिनिधिमंडल से मुलाकात के दौरान कहा कि वो केंद्र सरकार से एक बार फिर आग्रह करेंगे कि E W A E W S आरक्षण के मामले में राजस्थान का फॉर्मूला अपनाते हुए अचल संपत्ति का प्रावधान हटाया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र हासिल करने के लिए इस वर्ग के युवाओं को काफ़ी मुश्किल होती है। अचल संपत्ति का मूल्य निर्धारण जटिल प्रक्रिया है और पिछड़े सवर्णों को दिए जाने वाले 10 प्रतिशत ईडब्ल्यूएस आरक्षण से <clears throat> भूमि और भवन संबंधी प्रावधान पिछले सप्ताह हटाए जाने के बाद गुरुवार को मुख्यमंत्री से मिलने पहुँचे राजपूत समाज के नेताओं ने उन्हें इस निर्णय के लिए धन्यवाद दिया। क्षत्रिय युवक संघ के अध्यक्ष भगवान सिंह रोल साहब रोल साहब सर के नेतृत्व में समाज के प्रमुख नेता मुख्यमंत्री से मिले।